हेलो फ्रेंड्स में आज आपके लिए स्रेबस लेकर आया हूं जोनियर सिस्टेंट और स्टेंडोग्राफर का जो क्या आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाला है तो यह निया स्लेबस है जो साइट में निया निया चड़ा है अभी कुछ दिन पहले मतलब अपडेड हुआ है तो काम आएगा तो त्यारी करने अभी नोटिस तो हट चुक है मगर स्लेबस तो चेंज नहीं होगा और यह स्लेबस जो है स्टेंडोग्राफर और जूनियर स्ट स्टेंडोग्राफर और जूनियर स्टेंट की दोनों के लिए काम आएगा तो इस लबस में है क्या कि 20 परसेंट सीधा सीधा आपको दे दिया गया है इंग्लीश के लिए और इंग्लीश में बहुत ज्यादा महनत करने पड़ेगी आपको ठीक है और 10 परसेंट के लिए आएंगे आपके पास ठीक है फर्स्ट में और उसके बाद आर्टिकल्स पढ़ लें आर्टिकल इंपोर्टेंट है उसके बाद देखा जाए तो री अरेंज आफ वर्ट्स संटेंस मीनिंग्फूल संटेंस पैराग्राफ वर्ब के बारे में उसकी फाम वगएरा वो देखन पड़ेंगे और वर्ब का यूज एक्टिव परसी वईस विगएरा वो देखना है उसके बाद आंसर दे गिवन कोशिंज पर गिवन पैराग्राफ में तो पैराग्राफ दिया होगा और मगर आपने क्या करना है उसमें से आंसर देने ने चीग कोशिन दिन होंगे चार या वरन लाइण सीरेस होगी और लैटर यहां है कि उसके बाद कोड़िग्डि डिकोडिग है यह तो सबको आती है एजी हर लैटर कोडिग वगैरा ओअ ने तीन पार दिया अनडिग एक तो developed好了 समिफ बगार वही दो dirbt झालाईगी और दूसरा नमेडिकर लाईगी और तीसरा कॉम्प्योटर कहते हैं एक्पूटर में हार्डवेर पढ़ना परता है ऐस्टिंग सिस्टम हो गया थे ज़ुक्र प्राम प्राम के इंट्री कोन सी है एह मारे साइज कोन खुन से कीबी का एम भी जी बी तीवी बाइट थे के बीट्स वगहरा मतलब कितना कितना होता है कर वर्जन बग्यारा के बारे में पूछेगा उसके बार देखते हैं तो हम हमारे पास basic short commands बग्यारा जो होती है वो देखनी है email internet में क्या फरक रहाता है virus और antivirus क्या होता है किसने discover किया अब हुआ इस सब जानना देखो जो भी चीज पड़ी है उसमें हमें कब किसने किया कहा यूज होता होता क्या है और मतलब latest version जो यूज हो रहे हो देखने हैं आपको I hope ये वीडियो आपको बहुत ज़्यदा help करेगी तो thank you please subscribe my channel